अगर आपके पास Mac है और आप वीडियो एडिंग सीखना चाहते हैं तो सबसे बड़िया सॉफ्वेयर जो होगा वह है Final Cut Pro जो की Apple का खुद का सॉफ्वेयर है तो आज किस वीडियो में हम Final Cut Pro सिरफ पांच मिनिट के अंदर अंदर जितने भी बेसिक से वह सब सीखेंगे तो शुरू करते हैं सबसे पहले आपको यह विंडो शोगी जिसमें जो यहां पर जो लेफ्ट कोर्नर वह हमारा लाइबरी शोगरता है अब लाइबरी क्या होती है जैसे कि हमें फाइल पे गए हम न्यू और यहां पर हमने लाइबरी एक नहीं स्टार्ट करनी है अब नहीं लाइबरी को भी नामधे देंगे जैसे इसमें अंटाइटल 6 मैंने इसे सेव किया तो यहां पर लइफ्ट साइड में हमें साइत लाइबरी शोगी अब जैसे लाइबरी में हम इंड़िया चिर्ट करने के बाद आप ऑद जो भी अपने वीडियो एडिट करनी है वह आप तो वीडियो मैटीरियल के इंतर जितनी भी वीडियो है वो सारी मैंने अपने फाइनल कर प्रो एक्स में यूज करनी एडिटिंग के लिए तो मैं पूरा फॉल्डर सेलेट कर लूँगा तो यहां पर हम इसे इंपॉर्ट करेंगे इंपॉर्ट करने के बाद जो हमारे जितना होगा यहां पर और रेजलुशन भी 19,20,10,80 और साथ में रेट है रेट मताब फ्रेम रेट तो अब नीचे ओडियो है और चैनल जो भी आपको ठीक लगते हैं इसके अपर कर सकते हैं तो मैंने यहां पर ओके किया तो मेरा टाइम लान रेडियो हो चुका है अब यहां पर इसके अपिस्ट कोच यहां पर हमारे सारा हुआ अप्समार को यहां पर घराजबनियो की का वह मेhr·ड़ियू फेडोड वाह पके अपने इंट्रियागरिध में भी 1 वीजाju मिचिक यहां पर हम यहाला select करते हैं हमने simply by click करके हमने drag करना हमने timeline पर तो यहां पर हमारा जो title है वो तियार हो जाता है तो बहुत easy है use करना ठिक है और अगर हम title हम edit करना है तो यहां पर changes करने के लिए हम जिसे पर title layer लिखा हुआ हम इसे double click करेंगे तो यहां पर अपना फिर type कर लो जैसे कि हमने लिखा coding गया और अगर जैसे हमने coding गया लिखा यहां पर आपको right side में आपको जितनी properties है जिस चीज पर भी आप काम कर रहे हो तो इसके सारी properties यहां right side में display हो जाएगी जिसे हम edit कर सकते हैं जैसे कि यहांपे size का option है मैं da size increase कर लिया और आपको यहांपे उपर यहांपे color का option भी मिल जाएगा और आपने color change करना है तो थीक है तो उसके बाद जैसे मेरा media पास जो मेरा media था उसे मैं यहांपे कोई भी video है मैंने simply से drag करना है उसके बाद मैं इसे complete यूज कर सकता हूँ मैं इस वीडियो का उपर मैं इमसे हों मैं क्या करूंगा मैं सबसे पहले एक इमेज ण करुट करूंग तो इहां पर कम इनकर फेर सबसक्राइब के इमेज है मैं क्या करूंगा इस इमेज को क Language कर दोंगा उपने वीडियो के मैंIt पर मैं ड़िक करूंगा और यहां पे एक मेरे पास option है, transform का, transform से क्या करूँगा, मैं इसका size है, उसे reduce कर दूँगा, और यहां पे साथ में एक और आपको crop का option भी मिलता है, और मैं इसे crop कर दूँगा, according क्यों जैसे मुझे चाहिए, ठीक है, और यहां पे done, ठीक है, तो अब यहां पे जो, मैंने, जो ऊपर एक image लगाई थी, उसे मैंने transform के help से, उसका size videos करके, मैंने उसके ऊपर overlay कर दिया, overlap कर दिया, और इसके मैं position में change कर सकता, transform उस करके, पुरे screen में मैं इसे कहीं भी use कर सकता हूँ, अब यहां पे अब हैपको right side में, यहां पे आपको transitions मिलते हैं, जैसे एक video से दूसरी video में अगर जाते हैं तो यहां पर बीच में कुछ transition देखने को मिलते हैं, यहां पर एक flip transition है मैं इसे drag करके, दो video को बीच में insert कर सकता हूँ, तो यहां पर जैसे कि कोडिंग गयाना है उसके बाद यह फिलिप हुआ और यह यूज हो गया ऐसे बहुत ईजी है यह यूज करना अब उसके बाद उसके साथ में एक और आप्शन है जिसमें एफेक्ट दिसकते है अपने वीडियो को यह भी सेम तरीका है आपको बस कोई भी कि एफेक्ट है उसपे दबल क्लिक करना है और या या फिर आपको अप्ला करके इस वीडियो के पार के उपर आपको पेश्ट कर देना जैसे कि अगर मैंने कोई भी portion कट करना अपनी वीडियो में से जैसे कि मैंने यहां से लेकर यहां तक कट करना तो मैं blade option यूज करके बस मैंने tap करना है वो simply cut हो जाएगा अब अगर मैं वापिस अपना select option यूज करूँ और उस portion को select करूँ तो वो portion अलग से अलग से cut हो जाता है हमारे normal वीडियो में से अब इसे simply अगर मैं delete करना हूँ तो मैं delete यूज करूँ गा और एक और option है हमारे पास जिसे कि अब अगर मैंने 40 seconds के बाद वाला जितना भी part है वो सारा मैंने delete करना तो मैं simply वीडियो को select करूँ गा और मैं command भी कीबोड पर टाइक परूँगा उसके बाद जितना भी rest portion था वीडियो का वो हमारा एक अलग cut हो जाता है और वो अलग video में change रहता है तो हम इसे simply up delete कर सकते हैं तो यहां पे कुछ commands है हमारे जो हम keyboard shortcut जो में use कर सकते है अब बार यह आती है वीडियो को export करने की वीडियो को export करने के लिए हम उपर right side में share का button होता है उसे में master file use करते हैं यहां पे आपको settings ही होती है आपको video codec format और यह सब चीज़े अब उसके बाद आपको यहां पे next पे क्लिक करना है तो बस उसके बाद आपकी जो sharing है मतलब की जो exporting है वीडियो की वह शुरू हो जाती है तो thank you guys इसी के साथ हम video खतम करते हैं तो अगर आपको video पसें दे तो please like करें और चैनल को subscribe करना नहां बोले thank you